क्या आप जानते हैं कि पत्ता कोभी वाला कीड़ा दिमाग तक कैसे पहुँच जाता है चलिए हम आपको बताते हैं इस कीड़े को टैप वाम के नाम से जाना जाता है खाने के जरीए ये पेट में चला जाता है और फिर आतों से ब्लट फ्लो के जरीए दिमाग तक पहुँच जाता है टैप वाम कीड़ा जानवरों के मल में पाया जाता है और जानवरों से पानी में और पानी से सबजियों में और सबजियों से हमारे पेट में चला जाता है टैपूम अंडे पालक पर भी पाए जाते हैं क्यूंकि पालक भी जमीन में ही उखती है ऐसे में पालक को कच्चा या अधपका खाने पर अंडों के पेट में जाने का डर बना रहता है इसके अलावा मचली और बीफ को भी अधपका या कच्चा खाने पर भी टैपूम हमारे पेट में चला जाता है इसका लारवा शरीर में जाने के बाद पहले अंडे देता है और उन अंडों से शरीर में जक्म बनने लगता है हाला कि इसका इलाद मौजूद है लेकिन बाद वकाती जान लिबा भी हो सकता है इससे बचने के लिए हमें खाने से पहले हातों को अच्छी तरह से साबुन से दो लेना चाहिए और इसी की साथ सबजियों को और गोश्ट को भी अच्छे से पका कर खाना चाहिए विबिया अच्छा लगे तो इसे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजे